हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, कैसे चल रही है पढ़ाई? तो आज के इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं JEE Advanced 2020 का Paper 2, जिसमें कि हम लोग सॉल्व करेंगे सेक्शन 1, जो कि इंटीजर करेक्ट टाइप क्वेश्चन है। सारे आंसर 0 से 9 के बीच में ही हो सकते हैं। क्वेश्चन स्क्रीन के सामने आएगा। सबसे पहले तुम्हें खुद से अटेम्प्ट करना है, उसके बाद ही सॉल्यूशन देखना है। सॉल्यूशन देखो, जो कुछ भी सीखने को मिला उसको नोट डाउन करो एंड उसको याद रखो, ताकि दोबारा ऐसा कभी क्वेश्चन आ जाए तो तुमसे हो जाने चाहिए एंड तुम्हारा सिलेक्शन ऑब्वियसली IIT JEE में हो जाएगा। चलो स्टार्ट करते हैं। Question number 1। Question number 1 आया हुआ है हमारे पास Complex Number का। ठीक है भाई, कर लेंगे, Complex Number है तो क्या हो गया, डरते हैं क्या हम? देखो, for a complex number z, real of z denote the real part of z, ये तो हमें पता ही था। Let S be the set of all the complex number z satisfying ये equation z to the power 4 minus mod z to the power 4 is equal to 4 iota into z square. ये बहुत ही प्यारा सा इक्वेशन है, ठीक है। Where iota is root under minus one, then the minimum possible value of z one minus z two का मॉड का whole square, where z one and z two belongs to S with real of z one greater than 0 and real of z two less than 0। Basically इन्होंने बोला है कि यहाँ पे ये जो इक्वेशन है इसके बहुत सारे Complex Number है जो इस पे लाई करते हैं। अब अगर मुझे बहुत सारे Complex Number है तो इसमें दो Complex Number उठाओ, z one z two, such that इनके बीच का डिस्टेंस जो है ना वो मिनिमम हो जाए, तभी तो डिस्टेंस का स्क्वायर मिनिमम होगा। Z one minus Z two का मॉड जो लिखा है ना, दिस मीन्स डिस्टेंस और इसका स्क्वायर मिनिमम। एंड उन्होंने क्लियरली बोल दिया है कि जेड वन किसको तुम्हें मानना है, जेड टू किसको अज्यूम करना है। एक ऐसा जेड वन होगा जिसका रियल पार्ट ग्रेटर देन 0 होगा एंड जेड टू ऐसा होगा जिसका रियल पार्ट लेस देन 0 होगा। तो सबसे पहले तो हमें इस इक्वेशन को ही सॉल्व करना पड़ेगा। ये इक्वेशन कोई तोड़ फोड़ इक्वेशन नहीं है ना। तुम्हें दिख रहा है z to the power 4 z square में सब कुछ, यहाँ मॉड फालतू का दिया हुआ है। मॉड जब भी दिखे mod z square is equal to z z bar, ये मालूम होना चाहिए। बस यहाँ से काम बन जाएगा तुम्हारा। तुमने मॉड जेड को हटा के क्या लिख दिया, जेड जेड बार। तो जेड जेड बार लिखोगे तो उसका भी स्क्वायर करना होगा, तो जेड जेड बार का square is equal to 4 iota into z square. Okay, then we can see Z square हर जगह से कैंसिल आउट हो जाएगा। जेड स्क्वायर कॉमन आ गया, ब्रैकेट के अंदर गया Z square minus Z bar का square is equal to 4 iota Z square. Okay, since Z हमारा जीरो नहीं है, हमें जीरो वाला तो लेना ही नहीं है। Real z one is strictly greater than 0, real of z two is strictly less than 0, so we can say that Z square से जेड स्क्वायर कैंसिल आउट कर दिया। So you will get Z plus Z bar multiplied by Z minus Z bar is equal to 4 iota. बहुत सम-, सही। अब हमने मान लिया, मान लिया कि जेड लेट से कुछ तो होगा एक्स प्लस आयोटा वाई। हमने ये वाला क्यों माना, क्योंकि ये वाला तब मानते हैं जब बहुत ही प्यारा सा सिंपल सा इक्वेशन हो, जब बहुत ज़्यादा पावर हो तो हम लोग e to the power iota theta ये सब अज्यूम करते हैं। हमने मान लिया एक्स प्लस आयोटा वाई, तो we can clearly see Z plus Z bar is same as two x and Z minus Z bar, Z minus Z bar, this is Z bar, कितना आएगा बताओ, two iota y is equal to four iota. So we can clearly see कि भाई यहाँ से टू टू जा four cancel out, iota cancel out, x Y is equal to one, x Y is equal to one आ गया। मतलब जितने भी Complex Number होंगे वो सारे के सारे इस पे होंगे। अब ये x Y is equal to one क्या है भाई, ये तो सिखाया जाता है, ये तो एक रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है। रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है तो कैसा दिखेगा वो, कुछ तो इधर ऐसा दिखेगा एंड कुछ तो इधर ऐसा दिखेगा। ओके भैया, अब मुझे बताना है कि एक जेड होगा जिसका रियल पार्ट जेड जीरो होगा, मतलब एक इस ब्रांच पे होगा एक इस ब्रांच पे होगा, उन दोनों के बीच में मिनिमम डिस्टेंस कब आएगा, तो clearly we can see common normal के along common normal y is equal to x वाला लाइन है, इसका मतलब इसका वर्टेक्स का कोऑर्डिनेट लिख दो वन कॉमा वन, इसका वर्टेक्स का कोऑर्डिनेट है minus one comma minus one. इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होगा वो मिनिमम डिस्टेंस होगा, और इन दोनों के जो बीच का डिस्टेंस है वो कितना है, वन प्लस वन, टू का square four plus four, that is two root two है। लेकिन ये नहीं चाहिए मुझे, इसका स्क्वायर चाहिए, तो we can say Z one, Z one minus Z two का मॉड का whole square will be two root two का whole square which is equal to eight. तो इस क्वेश्चन का हमारा फाइनल आंसर कितना था, एट था। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन एंड बहुत ही आसानी से हमने सॉल्व कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आया हुआ है, इस टाइप का क्वेश्चन ऑलरेडी JEE वाले ने पूछा हुआ है, ठीक है, तो फिर से पूछ लिया, कोई बात नहीं, कर लेते हैं। The probability that a missile hits a target successfully is 0.75। Success का Probability गिवन है 0.75 which is equal to three by four. Okay, probability that successfully missile hit होगा वो गिवन है 0.75। In order to destroy the target completely, अब जो भी टारगेट है उधर उसको अगर मुझे डिस्ट्रॉय करना है पूरा, कम से कम एटलीस्ट कम से कम तीन सक्सेसफुल हिट लगाना जरूरी है। कम से कम तीन सक्सेसफुल हिट लगेगा तब वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा।
Then the minimum number of missiles that have to be fired, कितनी बार तुम फायर करोगे, बेसिकली एन पूछा है, कितनी बार तुम मिनिमम नंबर ऑफ, कितनी बार तुम फायर करोगे such that the probability of completing destroying, completely destroying the target is not less than 0.95। मतलब probability of destroying, probability of destroying is greater than or equal to 0.95। Okay, probability of destroying is same as ऐसा कि क्या Probability है जब एग्जैक्टली 3 बार हिट किया, या फिर ऐसा भी हो सकता है क्या Probability जब 4 बार हिट किया, या फिर क्या Probability है जब 5 बार हिट किया, और ऐसा चलता जाएगा। Greater than equal to 0.95। This must be same as 1 minus क्या Probability है जब 0 हिट हुआ, क्या Probability है जब 1 ही हिट हुआ, या फिर क्या Probability है जब 2 हिट हुआ। ये सबको माइनस कर देंगे तो this should be greater than equal to 0.95। So we can clearly see 0 hit का मतलब क्या हो गया, N C zero P to the power 0 Q to the power N plus N C one P to the power 1 Q to the power N minus 1। Binomial probability I guess सबको आता होगा। N C two P to the power 2 Q to the power N minus 2। और इस मतलब इन सबको मैं उठा के उधर ले जा रहा हूँ एंड 0.95 को इधर ला रहा हूँ, तो 1 माइनस 0.95 कितना आ जाएगा, 0.05। 0.05 is greater than equal to N C zero P, P तो हमारा थ्री बाई फोर है, तो क्यू हो जाएगा वन बाई फोर, इस पे पावर 0 इस पे power N plus N C one, P तो हमारा थ्री बाई फोर है, क्यू है हमारा वन बाई फोर। अगर सक्सेस का Probability थ्री बाई फोर है तो फेलियर का Probability वन बाई फोर होगा ही। सो 1, तो यहाँ पे आ गया N minus one plus N C two P to the power two, तो क्यू टू दी पावर कितना हो जाएगा N minus two. So we can clearly see कि भैया कितना आ रहा है, देख लो, ये आ रहा है 0.05, 0.05, 0.05 is basically one upon hundred, ठीक है। तो ये ऐसा कुछ आ गया वन अपॉन ट्वेंटी, है ना। तो बस ये आ रहा है one upon twenty greater than equal to N C zero one होता है, सब में दिख रहा है four to the power N, four to the power N दिख रहा है ना, तो ठीक है। इस four to the power N को कॉमन निकालेंगे, एन सी जीरो वन होता है, three to the power zero one होता है, वन भी वन होता है, तो ये basically one upon four to the power N है, plus N C one N होता है और ये थ्री होता है, तो three n divided by four to the power n है। नेक्स्ट है N C two is n into n minus one by two factorial and नीचे ऊपर का नाइन, तो nine n into n minus one upon two into four to the power n. Okay, so यहाँ से अब मुझे एन फाइंड आउट करना है, तो we can, what we can do, सारे एक्सपोनेंशियल को एक साइड ले जाओ, four to the power n, four to the power n, four to the power n इस साइड लेके गया मैं, तो this is four to the power n upon twenty is greater than equal to one plus three n plus nine n square nine या फिर nine n into n minus one कर दिया, बाई टू भी है इधर। Okay, so now you can see कि भाई ठीक है, ये एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, ये पॉलिनोमियल फंक्शन है। इस टाइप की चीज़ें हमने Paper 1 में भी की। एक्सपोनेंशियल फंक्शन का जो ग्रोथ होता है वो इनिशियली में भी स्लो हो, लेकिन एक टाइम के बाद बहुत जल्दी शूट करता है ना। लेकिन पॉलिनोमियल फंक्शन उसके मुकाबले बहुत पीछे पड़ जाएगा एक एन के बाद, क्लियरली। तो कुछ ना कुछ एक स्मॉल एन होगा, तो हम लोग एन वन टू थ्री से स्टार्ट नहीं करेंगे, क्योंकि एन ऑब्वियसली बात है वन से स्टार्ट करेंगे तो ये फ्रैक्शन रहेगा। पहली बार ये फ्रैक्शन खत्म होगा एन इज इक्वल टू थ्री पे, तो लेट्स से मैंने n is equal directly five मान लिया। फाइव पे क्या हो रहा है, four to the power five divide by twenty, और ये four to the power five divide by twenty कितना आ गया, four to the power four divided by चार पंचे बीस। So ultimately this is equal to चार इंटू चार इंटू चार इंटू चार, sixteen into sixteen, two fifty six upon five. ठीक है, अब इसको कैलकुलेट किया एन इज इक्वल टू फाइव पे, तो वन प्लस फाइव थ्री ज़ा fifteen plus five into four twenty, twenty by two ten into nine ninety, तो ये कितना आ गया, ninety plus ten hundred, hundred plus six one zero six आया ये। ओके, और ये कितना आ रहा है, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव एंड फाइव वन ज़ा फाइव, ये फिफ्टी वन पॉइंट समथिंग। तो एन इज इक्वल टू फाइव पे अभी भी यही बड़ा है। एन इज इक्वल टू सिक्स ले लिया, एन इज इक्वल टू सिक्स ले लिया, तो फोर टू द पावर सिक्स आएगा, डेट इज ये आ जाएगा four to the power five upon five, that is two fifty six into four divide by five, two fifty six into four divide by five आया। ये कैलकुलेट करना पड़ेगा यार हमें, थोड़ा सा मेहनत तो है। चार छक्के चौबीस के चार हासिल दो, चार पंचे बीस, बीस दो बाईस, बाईस के दो हासिल दो, चार दूना आठ दो दस, one zero two four upon five आया। ठीक है, अब एन इज इक्वल टू सिक्स इधर रख दिया, वन प्लस सिक्स थ्री जा एटीन प्लस सिक्स इंटू फाइव, छः पंचे तीस, तीस बाई दो पंद्रह, फिफ्टीन नाइन जा, फिफ्टीन नाइन जा, कितना आ गया वन थर्टी फाइव। तो वन थर्टी फाइव प्लस नाइनटीन, नौ पाँच चौदह के चार हासिल एक, तीन एक चार, चार एक पाँच एक, वन फिफ्टी फोर आया ये। ये कितना आ रहा है देख लेते हैं। फाइव टू ज़ा, ये तो यहीं पे आगे बढ़ गया है ना। फाइव टू ज़ा टेन, जीरो डाला है ना, फाइव टू ज़ा टेन, जीरो डाला, ट्वेंटी फोर, फाइव फोर जा, ये तो two zero four point something. This means N is equal to six पे ये बड़ा हो गया, और उसके बाद ऑब्वियस सी बात है ये हमेशा ही बड़ा रहेगा। तो अब पूछा क्या है, पूछा क्या है, the minimum number of missile that has to be fired so पर, हाँ तो N is equal to five will be the answer, है ना, N is equal to five will be the answer. Five तक ही ऐसा पॉसिबल है, सिक्स के बाद तो उल्टा हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास सर्कल का है, ये भी बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है। Let O be the centre of the circle x square plus y square is equal to r square, radius is greater than root five by two. ये उन्होंने पहले ही क्लैरिफाई किया, देखते हैं क्यों किया। Suppose P Q is a chord of this circle and the equation of the line passing through P Q is this. Okay, बना लेते हैं पहले जो भी बोला गया है, नहीं तो भूल जाएंगे, लंबा चौड़ा क्वेश्चन है, ऑब्वियस सी बात है। पी क्यू कोई तो कॉर्ड है, ठीक है, इसका इक्वेशन गिवन है two x plus four y is equal to five, रहने दिया। O be the centre of the circle, O clearly origin है, zero comma zero, R is the radius, मालूम है हमें, R is the radius. Okay, आगे अब देखते हैं, if the centre of the circumcircle of triangle O P Q, O P Q, O P Q का सरकम सर्कल, ओ पी क्यू का सरकम सर्कल, बहुत ही प्यारा यार, ये जो ओ पी क्यू का सरकम सर्कल होगा ये उधर से तो पास करेगा, याद है, याद है कि नहीं ये भाई, याद होना चाहिए। अगर मैं लेट से यहाँ पे कोई ए पॉइंट है, यहाँ से दो टेंजेंट ड्रॉ करूं and let say P and Q are the point of contact, तो ये जो पूरा क्वाड्रिलेटरल बना ना उसका सरकम सर्कल और वो जो ट्रायंगल बना उसका सरकम सर्कल सेम ही होता है, है ना। ये होगा सरकम सर्कल, क्योंकि ऑब्वियस सी बात ये 90 डिग्री आएगा और ये 90 डिग्री आएगा। ओके, इसका मतलब ये जो सरकम सर्कल है उसका सेंटर तो ओ ए का मिड पॉइंट होगा कुछ। आगे पढ़ लेते हैं। If the centre of the circumcircle of the triangle P O P Q lies on the line x plus two y is equal to four, ये किसी लाइन पे है which is parallel to this line, clearly हमें दिख रहा है, ठीक है। ये भी x plus two y is equal to five by two लिखा हुआ है, दूसरा वाला लिखा हुआ है x plus two y is equal to four, तो ये पैरेलल है x plus two y is equal to four, उसी पे लाई कर रहा है सेंटर, ठीक है।
Then the value of R पूछा गया है, वैल्यू ऑफ आर पूछा गया है। ठीक है भैया, निकाल लेंगे। अब देखना, बहुत ही सिंपल सा अप्रोच लगाऊंगा मैं एंड बहुत ही आसानी से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। यार तुम्हें सोचो, अगर मुझे ए का कोऑर्डिनेट मालूम होता, अगर मुझे ए का कोऑर्डिनेट मालूम होता which is let's say x naught comma y naught, तो क्या मैं पी क्यू का इक्वेशन लिख पाता कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट का? तुम बोलोगे हाँ sir, T is equal to zero से लिख पाते। ये किसका कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट है? जो सर्कल हमें गिवन है x square plus y square is equal to r square का, तो उस पर लिखते हैं chord of contact x x naught plus y y naught is equal to r square. ये होना चाहिए था equation of, equation of P Q. हाँ, और हमारा जो लाइन गिवन है two x plus four y is equal to five, ये भी इक्वेशन ऑफ पी क्यू ही है। अच्छा, दोनों अगर इक्वेशन ऑफ पी क्यू है, this means दोनों को कंपेयर किया जा सकता है। X naught upon two, y naught upon four, r square upon five के बराबर होगा। सो यहाँ से clearly we can see x naught की value two upon five r square आएगी, why not की value four upon five r square आएगी। इसका मतलब ए पता चल गया, ओ पता चल गया, इन दोनों का जो मिड पॉइंट होगा वो एम होगा। सही बात है। एम कितना आएगा? X naught plus zero by two, that is r square by five आ जाएगा directly. Two r square by five by two r square by five होता है। Okay, y naught by two that is two r square by five आ जाएगा। एम जो पॉइंट है वो तो इस लाइन पे है, इसका मतलब ये इस पे लाई करेगा। So we can see r square by five plus two times that is four r square by five is equal to four. So we can see five r square upon five is equal to four. So we can say r square is equal to four और are is equal to two. Negative क्यों नहीं लिया? क्योंकि ऑब्वियसली बात है रेडियस फाइंड आउट कर रहे थे, तो r is equal to two answer था। बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट तुम्हें बार बार हमेशा याद रखना है, वो जो सरकम सर्कल वाला चीज़ है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। Next question, next question matrix से था, ठीक है। The trace of a square matrix is defined to the sum of its diagonal of its entries, ठीक है, ये तो हमें पता है। कोई भी रैंडम मैट्रिक्स उठाओ, let's say A B C D है, तो इसका जो ट्रेस होगा वो डिफाइन होगा, trace of A is A plus D. If A is a two cross two matrix such that the trace of A is three, मतलब ए प्लस डी की वैल्यू थ्री गिवन है, मतलब डी को हम लोग ऐसा लिख सकते हैं थ्री माइनस ए, है ना। And the trace of A cube is minus eighteen. अब trace of A cube minus eighteen given है, मतलब ए क्यूब तुम्हें कैलकुलेट करना पड़ेगा। ए स्क्वायर कैलकुलेट किया, ए क्यूब कैलकुलेट किया, यहाँ से ए क्यूब जो भी आएगा उसका सम ऑफ ये डायगोनल एलिमेंट्स माइनस एटीन से इक्वेट करेंगे। Then पूछा है we have to find the value of the determinant of A. अच्छा, डिटर्मिनेंट ऑफ ए कितना आएगा exactly? A into three minus A minus B C. इसका मतलब जब इसको माइनस एटीन से इक्वेट करेंगे ना, इसी टाइप का कुछ चीज आ जाएगा।
This one is trivial method, trivial method, okay. तो ये तो होगा ही, पक्का होगा, नहीं होगा तो ये क्वेश्चन बना ही क्यों है, गलत है फिर क्वेश्चन, समझ रहे हो बात को, नहीं आएगा तब तो गलत है क्वेश्चन। A is equal to, ये माना हमने ए स्क्वायर कैलकुलेट किया ए इंटू ए निकाल के, देन ए क्यूब कैलकुलेट किया ए स्क्वायर इंटू ए निकाल के, देन जो भी ए क्यूब आया उसके डायगोनल एलिमेंट्स को ऐड कर दिया, उसकी वैल्यू को माइनस एटीन से इक्वेट कर दी, वहाँ से जो माइनस एटीन से इक्वेट करेंगे तो वहाँ से जो भी कंडीशन आएगा एंड यहाँ जो डिटर्मिनेंट निकालने में जो कंडीशन आया, जो वैल्यू एग्जैक्टली सेम आएगा, तभी तो डिटर्मिनेंट कैलकुलेट होगा। ये वन ऑफ द मेथड था। मैं तुम्हें इससे ईजी मेथड बताता हूँ एंड वो बहुत इंटरेस्टिंग मेथड है, बहुत ही आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर देगा। शायद तुम्हें कैली हैमिल्टन थ्योरम पता होगा या कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन कभी ना कभी बताया गया होगा। अगर कोई भी टू क्रॉस टू मैट्रिक्स है ए, है ना, ए अगर टू क्रॉस टू मैट्रिक्स है, इसका मैं अगर ए माइनस लैम्डा आई जो कि कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन निकालूंगा तो इसको ये सेटिस्फाई करेगा एंड वो जो कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन आएगा वो आएगा क्वाड्रेटिक, क्वाड्रेटिक इन लैम्डा। उसके दो रूट आएंगे लैम्डा वन लैम्डा टू। और वहां पे बताया गया होगा कि product of, product of this roots that is lambda one into lambda two will be determinant of A and sum of root that is lambda one plus lambda two will be lambda one plus lambda two will be trace of A. इसका मतलब उन्होंने किसकी वैल्यू दी हुई है, lambda one plus lambda two, lambda one plus lambda two की वैल्यू थ्री दी हुई है, एक इक्वेशन। अब बोला है अगर ट्रेस ऑफ ए क्यूब, अगर ए का आइगन वेक्टर, इसको आइगन वैल्यूज बोलते हैं, लैम्डा लैम्डा, वो अगर लैम्डा है तो ए क्यूब का या फिर A to the power N का lambda to the power N होता है। सो अगर मैं ए क्यूब का, ए क्यूब जो एक टू क्रॉस टू मैट्रिक्स आएगा उसका कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन निकालूंगा तो वो भी एक क्वाड्रेटिक आएगा, उसके रूट्स होंगे lambda cube lambda two cube, समझे। इसका मतलब फिर से lambda one cube plus lambda two cube की वैल्यू दी हुई है माइनस एटीन। अब सोचो lambda one plus lambda two given है, lambda one cube plus lambda two cube given है, पूछा गया lambda one into lambda two कितना होगा। ये A cube plus B cube होता है A plus B the whole cube minus three A B into A plus B is equal to minus eighteen. Lambda one plus lambda two का whole cube is twenty seven minus three times lambda one into lambda two multiplied by lambda one plus lambda two is three, तो ये नाइन आ गया is equal to minus eighteen minus nine into lambda one lambda two is equal to minus आठ सात पंद्रह, आठ सात पंद्रह पाँच हासिल एक, दो एक तीन एक चार, forty five. So minus minus खत्म, नाइन फाइव जा। Lambda one into lambda two की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव आ गई। इसका मतलब डिटर्मिनेंट कितना होगा, फाइव होगा पक्का।
कितना प्यारा सा इक्वेशन बता दिया मैंने, कितना प्यारा सा इक्वेशन बता दिया मैंने। तुम्हें बस कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन के बारे में नॉलेज होना चाहिए। जो भी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन होता है वो होता है कोई भी मैट्रिक्स जो भी जिस ऑर्डर का है, A minus lambda times identity matrix का डिटर्मिनेंट is equal to zero से इक्वेट करो, वहाँ से एक इक्वेशन तो तुम्हें आएगा, वो इक्वेशन लैम्डा के टर्म में होगा। अगर क्वाड्रेटिक हुआ तो दो रूट आएँगे, अगर थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स लोगे तो क्यूबिक आएगा, उसके तीन रूट आएँगे। ओके, याद रखना है क्या कि सम ऑफ रूट हमेशा ट्रेस ऑफ ए के बराबर होगा, प्रोडक्ट ऑफ रूट कितना होगा, डिटर्मिनेंट ए के बराबर होगा। एंड अगर मेरे पास लैम्डा वन या फिर लैम्डा आई, ये जो आइगन वैल्यू है वो अगर मेरे पास किसी ए मैट्रिक्स का है तो A to the power N का जो लैम्डा आई निकालूँगा तो वो lambda I to the power N आएगा। बस इतना इन्फॉर्मेशन होना चाहिए था एंड ये क्वेश्चन बहुत ही आसानी से सॉल्व हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। बहुत ही खतरनाक क्वेश्चन दिख रहा है हमें। इसके बाद एक और क्वेश्चन है शायद, हाँ Limits का है, ठीक है। तो दो क्वेश्चन बचे हुए हैं, कर लेंगे हम लोग, करने ही तो आए हैं। अब ये जो फंक्शन गिवन है यहाँ पे देखते हैं, let function f minus one to one में डिफाइंड है एंड जी भी माइनस वन टू वन, मतलब बेसिकली हमारा टेंशन बहुत कम हो गया, माइनस वन टू वन में ही देखना है फंक्शन क्या चल रहा है, कैसा चल रहा है। Be defined by f x is equal to modulus of two x minus one plus modulus of two x plus one and g x is equal to x minus greatest integer x which is same as fractional part x. Okay, g x function मुझे मालूम है एंड एफ एक्स वाला भी फंक्शन मुझे मालूम है, ठीक है। तो, तो डिफाइन करना पड़ेगा, देखते हैं क्या पूछा है। Greatest integer x denotes the greatest integer less than और equal to x. Let f O g minus one to one, F O G को ही माइनस वन टू वन में डिफाइन किया with the composite function defined by f of g x. Suppose c is the number of points in the interval minus one to one at which f of g x is not continuous. ठीक, Continuity चेक करना है तब तो फंक्शन पूरा डिफाइन करने की जरूरत नहीं है। And suppose d is the number of points in the interval at which f of g x is not differentiable. Continuity and differentiability दोनों ही देखना है हमें, तो पूरा का पूरा फंक्शन अच्छे से डिफाइन कर देंगे तो फटाक से आंसर आ जाएगा। Then C plus D पूछा गया है। ओके, अब देखो ध्यान से, सी प्लस डी पूछा गया है, एफ ऑफ जी एक्स आएगा क्या? F of g x is same as two times fractional part x minus one plus two times fractional part x plus one.
है ना। ये हमारा होगा f of g x minus one two one में। अब अगर माइनस वन टू वन में डिफाइन करना है तो अलग-अलग तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। मॉडुलस हटाना है मुझे, मुझे पता है इसकी वैल्यू जो है जीरो टू वन में ही होगी, जीरो टू वन में ही। जब ये जीरो से वन बाई टू तक जा रहा होगा, फ्रैक्शनल पार्ट एक्स जब जीरो से वन बाई टू तक रहेगा, है ना, जीरो से वन बाई टू तक रहेगा, तो या फिर ऐसे कर लिया two into fractional part x minus one is equal to zero किधर हो रहा है, जब फ्रैक्शनल पार्ट एक्स की वैल्यू एग्जैक्ट वन बाई टू हो रही है। फ्रैक्शनल पार्ट एक्स की वैल्यू एग्जैक्ट वन बाई टू हो रही है एंड हमें सिर्फ माइनस वन से वन के बीच में देखना है, तो वन बाई टू हो रही होगी, समझ में आ रहा है, या फिर minus one by two, fractional part of minus half is same as x, x is this minus integral part of x, so this is minus half minus one, that is half आ गया। Okay, this means fractional part x half आएगा, या तो x is equal to minus one by two पे, या तो x is equal to one by two पे, एंड ये तो कभी आएगा ही नहीं, दिख रहा है two into fractional part x plus one zero, this means fractional part x is equal to minus half, which is not possible. This means this quantity is always positive, this quantity is always positive. इसका मतलब इसका मॉड तो डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं। ओके, थोड़ा बहुत हमने कैलकुलेशन किया, वहाँ से कुछ तो हमें आइडिया लगा, that is f of g x जो अपना है सिर्फ इस मॉड के कारण लोचा में फंसा हुआ है, बाकी इस मॉड को तो ऐसे ही ओपन कर दिया। समझ में आ रहा है? अब देखो एक एक करके चलेंगे आगे, एक एक करके आगे चलेंगे। अब तुम ऐसे सोचना, मैं जो नंबर डिफाइन किया है इस नंबर्स को मैं लिख लेता हूं अच्छे से पूरा। This is minus one minus half one by two one. तुम सोचो वन बाई टू से वन के बीच में कोई नंबर लो, डेट is ये जीरो पॉइंट फाइव है, ये माइनस जीरो पॉइंट फाइव है, ठीक है। तो इधर आएगा zero point seven type, zero point seven का फ्रैक्शनल पार्ट जीरो पॉइंट सेवन ही होगा, हाँ। दिस मीन्स ये आ जाएगा two into zero point seven which is greater than one, इसका मतलब ये पॉजिटिव हो जाएगा। तो उस इंटरवल में, उस इंटरवल में दोनों पॉजिटिव से खुलेगा। इस इंटरवल में जो हमारा फंक्शन होगा वो होगा two into fractional part x minus one plus two into fractional part x plus one, that is four into सिर्फ फ्रैक्शनल पार्ट एक्स इस इंटरवल में। देन आते हैं माइनस हाफ से हाफ वाले इंटरवल में। लेट्स से x is equal to zero ही ले लिया मैंने, x is equal to zero ले लिया तो ये नेगेटिव नंबर आ जाएगा ना, या जीरो पॉइंट थ्री भी लोगे तो ये नेगेटिव नंबर आएगा। ओके, एंड एक बार माइनस जीरो पॉइंट थ्री लेके देखो, माइनस जीरो पॉइंट थ्री का जो फ्रैक्शनल पार्ट है वो तो जीरो पॉइंट सेवन आ जाएगा, गड़बड़ गड़बड़ जीरो, इसलिए जीरो भी एक डिसाइडिंग होगा। Fractional part of minus zero point three is same as x minus plus one that is zero point seven, तो उस टाइम पे zero point seven into two one से पॉजिटिव हो जाएगा। ओके, तो जीरो से वन बाई टू में ही चले, जीरो से वन बाई टू में चला तो ये क्वांटिटी नेगेटिव, तो माइनस से ओपन होगा, तो minus two into fractional part x plus one and plus ये पूरा, तो दिख रहा है यही कट जाएगा, वन प्लस वन टू बचेगा सिर्फ। इस इंटरवल में जो हमारा फंक्शन है वो सिर्फ सिर्फ टू है। ओके, माइनस हाफ से जीरो के बीच में देख लेते हैं, माइनस हाफ से जीरो के बीच में ये पॉजिटिव, दिस मीन्स फंक्शन फिर से हमारा four into fractional part x है, एंड माइनस वन से minus half that is let's say zero point seven with negative sign, तो वो जीरो पॉइंट थ्री बनेगा, डेट is ये नेगेटिव रहेगा, तो यहाँ पे फंक्शन पूरा का पूरा टू है। ओके, तो हमें पूरा का पूरा पता ही चल गया यार, ग्राफ बना लेंगे हम तो। फंक्शन का ग्राफ बनाना शुरू किया, minus one minus half zero one by two and let's say one. Okay, अब ग्राफ बनाना शुरू किया, जीरो से वन बाई टू में फंक्शन की वैल्यू है टू, ठीक है, एग्जैक्ट जीरो पे फंक्शन की वैल्यू है, एग्जैक्ट जीरो पे फंक्शन की क्या वैल्यू है वो भी देखना पड़ेगा। अभी हम लोग ओपन ओपन रखते हैं, एग्जैक्ट पे देख लेंगे क्या आएगा। ओके, उसके आगे four into fractional part x which is four x, four x, x is equal to one डालने पे टू ही आएगा, तो यहाँ पे ये वन बाई टू डालने पे एंड ये वन डालने पे, एग्जैक्ट वन डालने पे नहीं आएगा फोर, ठीक है, ऐसा कुछ कर दिया। X is equal to one by two डाला तो इधर वन बाई टू टू आया, या यहाँ पे तो कंटिन्यूअस हो गया ये वन बाई टू पे, एंड वन पे ओपन रखना है तो वन पे हमें चेक करने की ज़रूरत भी नहीं है। जीरो पे एग्जैक्टली क्या हो रहा है देख रहे हैं, जीरो पे इधर से टू आ रहा है, इधर से जीरो आ रहा है, इसका मतलब इधर से जीरो आ रहा है, इधर से टू आ रहा है, मतलब यहाँ डिसकंटिन्यूअस हो गया फंक्शन, ठीक है। तो x is equal to zero पे फंक्शन की वैल्यू देख लेते हैं, x is equal to zero function की वैल्यू टू आई, मतलब यहाँ पे रहेगा क्लोज, यहाँ पे रहेगा ओपन, ठीक है। माइनस हाफ से जीरो के बीच में four into fractional part x, four into fractional part x, exact minus half पे क्या सीन है, एग्जैक्ट माइनस हाफ पे ये वन बाई टू है, एग्जैक्ट माइनस हाफ पे ये टू है, है ना। तो 2 पे तो कंटिन्यूअस है, इधर भी 2 है और इधर तो 2 आएगा ही, ठीक है। देन यहाँ से जो ये ग्राफ बनेगा, दिख रहा है, 4 इंटू 1 माइनस एक्स का बनेगा, मतलब x is equal to 0 डालने पे ये 4, नहीं क्या बोल रहा हूँ मैं, बस ये बीच वाला ग्राफ मुझे बनाने का है, बीच वाला ग्राफ बना लेंगे यहाँ से यहाँ ऐसा, है ना। ओके, तो यहाँ से आई कैन क्लियरली सी कि डिसकंटिन्यूटी का पॉइंट जो कि सी था वो सिर्फ और सिर्फ एक आया, डिसकंटिन्यूटी का पॉइंट सिर्फ और सिर्फ एक आया, एंड नॉन डिफरेंशिएबल का पॉइंट ये वाला भी आया, एक तो 0 आया ही और एक ये शार्प पॉइंट आया। डी की वैल्यू 3 आई, तो आंसर आना चाहिए total 3 plus 1 4, 3 plus 1 4। तो ये पूरा का पूरा क्वेश्चन बस डिफाइंड था कि भाई तुम फंक्शन को किस तरीके से डिफाइन करते हो। चलो आगे बढ़ेंगे एंड ये लास्ट क्वेश्चन होने वाला है। देखो, the value of the limit, limit x is tending towards pi by two, pi by two put किया, 3 pi by two plus sine pi by two, sine pi by two one और ये माइनस वन, तो जीरो आ गया, ऊपर जीरो आ गया, नीचे ऑब्वियसली बात है जीरो होना चाहिए, ये जीरो हो गया, फाइव पाई बाई फोर, ठीक है, ये जीरो नहीं हुआ, लेकिन उसके लिए यहाँ माइनस रूट टू है वो जीरो कर देगा उसको, ये दोनों एक दूसरे को जीरो कर देगा, ठीक है। तो जीरो बाय जीरो फॉर्म आ जाएगा, जीरो बाय जीरो फॉर्म आएगा, डायरेक्ट एल एच रूल मत लगाना, एल एच रूल लगा दोगे तो फंस जाओगे। बहुत ही खतरनाक क्वेश्चन ये दिख रहा है, ठीक है। इसमें तुम्हें ट्रिग्नोमेट्रिक सिंप्लीफिकेशन करना होगा पहले, तो ऊपर तो मुझे क्लियरली दिख रहा है sine C plus sine D, sine C plus sine D होगा 2 times sine C plus D by two, four x by two that is two x, sine C minus D by two that is x. Okay, sine sine A cos, sine C plus sine D is two sine C plus D by two cos C minus D by two. Okay, अभी दी-, नीचे देखो 2 साइन ए साइन बी दिख रहा है यहाँ, 2 साइन ए साइन बी लगा दिया जाए क्या, लगा सकते हैं। 2 साइन ए साइन बी क्या होता है, 2 sine A sine B, 2 sine A sine B होता है कितना बताओ, cos of A minus B minus cos of A plus B, this is 2 sine A sine B. तो 2 Sine two x sine three x by two लगाया तो this is cos of two x minus three x by two, two x minus three x by two, that is cos x by two, right, minus cos of A plus B, two x plus three, तीन दो ना दो ना चार तीन सात, सेवन एक्स बाई टू। अच्छा ये तो ऐसा कुछ आ गया, ठीक है। तो ये बन चुका है हमारा cos x by two minus cos seven x by two plus cos five x by two minus इधर रूट टू कॉमन लिया तो one plus cos two x है and plus cos three x by two उधर है ही अपना मस्त, ठीक है। अभी इसको हटा दिया, इसको अब हटा दिया, फिर से सिंप्लीफाई करने की बारी आई। Cos three x by two उधर दिख रहा है कुछ, थ्री एक्स बाई टू कैसे आएगा अगर cos C minus cos D इसमें लगाए, नहीं cos C plus cos D लगाए तो cos C plus D by two दिख रहा है, five x by two by two आएगा, तो ये six x by two three x three x by two आएगा, जो चाहिए वो आ जाएगा। वाह, तो इन दोनों में cos C plus cos D लगा देते हैं। ऊपर वाले को कुछ नहीं किया, छेड़खानी नहीं किया, eight root two sine two x cos x divided by cos C plus cos D is two cos C plus D by two, five x plus x, six x by two, three x, three x by two, two cos C plus D by two, cos C minus D by two, five x minus x, four x, four x by two is two x, two x by two x minus cos seven x by two minus root two times one plus cos two x को two into cos square x लिख दिया, minus cos three x by two. Okay, यहाँ से कुछ तो सिंप्लीफाई हुआ, एक माइनस से एक ये कट गया, ऊपर आ गया eight into root two sine two x multiplied by cos x divided by, इन दोनों में कॉस एक्स कॉमन, यहाँ एक फंस रहा है, ओके तो अभी रहने दिया। ये लिखा हुआ है कॉस, अरे मैंने क्या किया, क्यों कट कर दिया, ये कट थोड़ी ना होगा, यहाँ मल्टीप्लिकेशन में है, ठीक है, मेजर मिस्टेक, ठीक है। यहाँ आ गया cos C plus cos D किया तो two cos C plus D by two cos C minus D by two आया ना, ये minus cos seven x by two, यहाँ cos three x by two है, ठीक है। तो अगर मैं इन दोनों में cos C plus cos D लगाऊँ तो seven plus three ten, ten x by two five x, तो फाइव एक्स बाई टू आएगा एक, and seven minus three four, four by two two, two by x आएगा यहाँ पे, ठीक है।
तो इन दोनों में भी लगा देना चाहिए फिर तो, ठीक है। तो इन दोनों में लगा देते हैं। Two cos three x by two into cos x रहने दिया। मेरा मेन मोटिव ये है ना कि कॉस एक्स ऊपर से काट दूँ, यहाँ हर जगह कॉस एक्स कॉस एक्स आ जाए। Minus two root two into cos x आ चुका है ऑलरेडी, माइनस के साथ ब्रैकेट के अंदर cos C plus cos D गया, तो two cos C plus D by two seven x plus three x ten x by two five x, five x by two आएगा, into cos C minus D by two cos x आएगा। अब दिख रहा है ऊपर नीचे हर जगह से कॉस एक्स कट गया, क्योंकि cos pi by two zero होने वाला था। लिमिट जो लगा हुआ है x tending towards pi by two पे, तो cos pi by two zero होने वाला था, जो जीरो होने वाला है उसी को हटाया जाता है ताकि इनडिटर्मिनेंसी हट जाए। अब ऊपर इनडिटर्मिनेंट फॉर्म अभी भी है, ठीक है, लेकिन यहाँ से टू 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 से भी इसको फोर कर दिया, तो ऊपर आ चुका है four into root two, sine two x को फिर से लिख दिया two into sine x into cos x, एक और कॉस एक्स मुझे हटाना है। नीचे देखते हैं क्या लिखा हुआ है, cos three x by two minus cos five x by two, okay, <coughs> cos three x by two minus cos five x by two minus root two. <coughs> ये आ गया लिमिट अपना। अब देखना ध्यान से, ये आ गया ऊपर eight root two, two root two या कॉस स्क्वायर एक्स, तो वही मैं सोच रहा हूँ एक और कॉस एक्स बाकी है अभी। हाँ, eight root two sine x into cos x, ये आ गया न्यूमरेटर में। नीचे cos C minus cos D आया। Cos C minus cos D क्या होता है, cos C minus cos D two sine C plus D by two, three x plus five x, eight x by two, four x, four x by two, two x, two cos C, two sine C plus D by two, two sine D minus C by two, five x minus three x that is two x, two x by two है तो एक्स, तो यहाँ एक्स बाई टू, ओके। तो यहाँ से तो हाँ, तो ये आ गया two times sine two x into sine x by two minus root two times cos x. मुझे कॉस एक्स हटाना है तो साइन टू एक्स को clearly I can write into two sine x into एक और कॉस एक्स, तो वो कॉस एक्स, वो कॉस एक्स और ये कॉस एक्स हट जाएगा। ओके, सो यहाँ से eight root two साइन एक्स बचा ऊपर, नीचे बचा four into sine x into sine x by two minus root two. अब पाई बाई टू पुट कर दिया, पाई बाई टू ऊपर पुट किया तो ऊपर आ गया एट रूट टू, नीचे आ गया ये वन और ये साइन पाई बाई फोर है तो four by root two minus root two. So यहाँ से clearly I can see root two root two ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, एट इंटू टू सिक्सटीन आ गया, नीचे आ गया four minus two, that is sixteen by two, that is answer eight आ गया। ठीक है, तो बहुत ही तगड़ा क्वेश्चन था, आंसर एट आ गया। इसको मल्टीपल वे से सोचा जा सकता है, ऐसा नहीं कि जो वे मैंने सोचा वही वे, मुझे जो दिखता गया मैं वो करता गया, मुझे जो दिखता गया वो मैं करता गया। ठीक है, बेसिकली ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन था ये, Limits का नहीं था। तुम्हें कुछ और भी दिख सकता है, हो सकता है तुम डायरेक्टली इसको माइनस माइनस ओपन कर दो और वहीं से कॉमन लेना शुरू कर दो। ठीक है, तो क्वेश्चन अल्टीमेटली सॉल्व तो हो ही जाएगा। तो यहाँ पे हमने सेक्शन वन को कंप्लीट किया, section one completed. Next video में हम लोग सेक्शन टू को कंप्लीट करेंगे। एंड पढ़ते रहो, मचाते रहो, ऑल द बेस्ट।